हेलो बच्चो आज में आप लोगों को क्लास 8 की डियोई की तरफ से ने आप लोगों को मिशन मैथमेटिक की वर्क्षीट मिलती है तो यहाँ पर 24 अगस्त की मेनी वर्क्षीट लगा रखी है जिसमें आज आज आम इसको कोशन आफ दे करने वाले है आप से किरें find the smallest whole number by which 600 must be मल्टिप्लाएं सो डेट दो रिजल्टिंग नंबर इजब परफेक्ट स्कॉर क्या एक एसा छोटा whole number बताओ अगर आप उसको 600 के इंदर मल्टिप्लाएं करोगे ना तो आपका आंसर एक परफेक्ट स्कॉर बन जाएगा यह 600 से जब मल्टिप्लाएं कर दोगे तो तो इसका मतलब यह तो कंपर मेरा अब भी परफेक्ट स्कॉर नहीं है तो पहले तो हमें यह देखना पड़ेगा कि इसके फेक्टर्स में कौन-क कि उसके बाद फाइव फाइव जोच आएगा और फाइव बन जोगता तो शिक्संड़ेट के प्राइम् फेक्टराइजिएशन अगर हम देखें तो यह है एक पेयर ही होग्या एक पेयर ही हो ग्या अब आप देखें एक टू और एक थ्री का पेयर नहीं हम सुर्ण है तो आपको इसमें एक 2 और चाहिए और एक 3 और चाहिए पेर बनाने के लिए तो बस यहां लिख दो required smallest whole number तो एक 2 चाहिए एक 3 चाहिए तो टोटल आपको 6 number और 6 और चाहिए अगर आप 6 को इस 600 के अंदर multiply करते हो तो फिर यह एक perfect square बन जाएगा clear है यह था आपके पास question आज का 24th of August की worksheet हमारी complete होगी मिलते हैं next class में next worksheet के साथ thank you